हेलो Friends, आपका मेरे चैनल Shilpa's Kitchen and Recipes में स्वागत है। आज हम बनाएंगे हलवाई स्टाइल आलू मटर की मसालेदार सब्ज़ी। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और 10 से 15 मिनट के अंदर झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। चलिए फिर बिना किसी देरी के मसालेदार आलू मटर की स्वादिष्ट सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक pressure cooker लेंगे और इसमें 3 से 4 बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, आप यहाँ पे कोई भी तेल ले सकते हैं जो आप अपने हर दिन के खाने में यूज़ करते हैं। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद इसमें हम कटे हुए आलू ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे 3 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे 4 से 5 मिनट के लिए शैलो फ्राई कर लेंगे। आलू को मैंने फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं आलू में हल्का हल्का गोल्डन कलर भी आ गया है। इससे ज़्यादा हम आलू को नहीं फ्राई करेंगे। अब आलू को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसी तेल में एक तेज पत्ता, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 सूखी लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा, 2 चुटकी हींग डालेंगे। सारे खड़े मसाले को कुछ सेकंड्स के लिए हम फ्राई कर लेंगे। अब इसमें 2 मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे चलाते हुए तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कच्चापन चला ना जाए। अब हम इसमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, आधे छोटे चम्मच जीरा पाउडर, आधे छोटे चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच देगी मिर्च ऐड करेंगे। देगी मिर्च तीखा कम होता है और इससे सब्ज़ी का कलर भी बहुत अच्छा आता है। और अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। सारे सूखे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो पे होना चाहिए, नहीं तो मसाले जो है जल जाएंगे। अब हम इसमें टमाटर का प्यूरी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और टमाटर को मिक्सी में डालकर इसका प्यूरी बना लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम चलाते हुए तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि मसालों के किनारों से तेल ना निकलने लगे। मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है और मसाला जो है तेल भी छोड़ने लगा है। तो अब हम इसमें फ्राई किया हुआ आलू ऐड करेंगे और 1 कप फ्रेश हरा मटर भी डाल देंगे। अभी हरा मटर का सीज़न है और जो सीजनल मटर होता है उसमें अलग ही मिठास होता है, जिससे सब्ज़ी जो है बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। आलू और मटर को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलाते हुए 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे।
अब इसमें एक कप यानी कि 250 ml पानी ऐड करेंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा हम कसूरी मेथी, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, मैंने यहाँ पे शाही गरम मसाला लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक हमें इस टाइम पे कम डालना है क्योंकि मसाले को फ्राई करते समय भी हमने नमक डाला हुआ है। और थोड़े से फ्रेश हरा धनिया के पत्ता ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद pressure cooker का ढक्कन बंद करेंगे और इसमें मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने देंगे और उसके बाद pressure cooker को खुद से ही ठंडा हो जाने देंगे। pressure cooker में दो सीटी लग चुकी है और pressure cooker खुद से ही ठंडा हो गया है। तो अब हम इसका ढक्कन खोल के सब्जी को चेक कर लेते हैं। हलवाई स्टाइल बहुत ही स्वादिष्ट मसालेदार आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अभी आपको इसकी ग्रेवी थोड़ी पतली लग रही होगी, लेकिन जैसे ही ये ठंडा होगा इसकी ग्रेवी जो है गाढ़ा हो जाएगा। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।